हाँ तो भाई लोगों जैसे हम सब जानते हैं पिछले कुछ टाइम से Marvel Cinematic Universe के हाला सही नहीं चल रहे थे लोग गाले दे रहे थे, movies flow of हो रही थी और जैसे कि ये सब कम था Marvel के Big Buddy Kangda Conqueror का रोल प्ले कर रहे हैं एक्टर जो नतर मेजर पर पुलिस केस हुआ उन्हें Multiple Chargers जैसे Assaulting और Abusing के लिए Arrest भी कर लिया गया था और Marvel के लिए कोई छोटी बात नहीं है बल्कि बहुत बड़ी बात है और इसका Region ए Disney जो Marvel को ओन करते हैं वो PG-13 कंटेंड बनाती हैं जो जैतर Families के लिए होता है वो किसी भी ऐसे बंदे को अपनी कंपनी में काम नहीं देती जिस पर Woman Assaulting का केस हो या कुछ और जिससे कंपनी बदनाम हो जिसका सबसे बड़ा Example है जोनी डेप जिन पर खुद की वाइफ पर मार पीट करने के चार्जस लगे थे जिसके बाद Disney ने इने 4.5 बिलिन डॉलर की फ्रेंचाइजी Pirates of the Caribbean में Captain Jack Sparrow के रोल से निकाल दिया था और ये फ्रेंचाइजी बहुत ज़्यादा Establish थी जिसके fan following आज भी बहुत ज़्यादा है सिर्पो सिर्प जोनी डेप की वज़े से लेकिन डिजनी के जोनी डेप को इस फ्रेंचाइजी से निकालने के बाद ये फ्रेंचाइजी टोटली डेड हो गी थी और डिजनी जानता था कि ये सब होगा लेकिन फिर भी डिजनी ने ऐसा किया तो फिर कैंग का रोल प्ले कर रहा है आले में गार्जन ऑफ दा ग्रैक्सी 3 फिल्म में हाई इवोल्यूसनेरी का रोल प्ले किया था जो फैंस को इतने पसंद आया कि फैंस ने कैविन फैकी से डिमांड किये कि उन्हें का रोल प्ले करने दिया जाया जाया प्ले करेंगे या कोई और यहीं पर इस वीडियो को यहीं पर रैप अपकर करते हैं मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टोपिक पर कि नगट रहता हुआ है?